वालों के लिए अभी जो नवंबर का महीना आ रहा है, ये किस प्रकार से रह सकता है आप लोगों के लिए, आपके करियर के हिसाब से अगर इस मंथ को देखा जाए, आपकी हेल्थ के हिसाब से, आपके आर्थिक स्थिति के हिसाब से, या फिर आपका जो मैरिड लाइफ है या आपके जो रिलेशनशिप है उनके हिसाब से। तो यहाँ आप ये चार्ट अपना देख पा रहे हैं, ये आपका ही लगन चार्ट है और लगन चार्ट में जब भी हम नवंबर के गोचर को अप्लाई करेंगे तो कुछ इसी प्रकार से आपको गोचर दिखेगा, जो कि ग्रहों की प्लेसमेंट आपको यहाँ नजर आ रही है। यहाँ हम सबसे पहले गोचरीय स्थितियों के बारे में बात करेंगे, उसके बाद इस चार्ट के हिसाब से आगे बढ़ेंगे। तो गोचरीय स्थितियों में अगर हम देखें तो सबसे पहले सूर्य के बारे में बात करते हैं। सूर्य 16 नवंबर तक तुला राशि में रहेंगे, इसके बाद इनका गोचर वृश्चिक राशि में रहेगा, बुध वृश्चिक में रहेंगे और 26 नवंबर से ये वक्री होने जा रहे हैं। शुक्र 7 नवंबर से धनु राशि में प्रवेश करेंगे और लगभग पूरे महीने ही वो धनु राशि में रहने वाले हैं। मंगल का गोचर रहेगा कर्क राशि में, बृहस्पति वृषभ में अभी वक्री होकर गोचर कर रहे हैं, शनि कुंभ राशि में है और 15 नवंबर से ये मार्गी हो जाएंगे। तो शनि का मार्गी होना भी एक बहुत बड़ा इवेंट रह सकता है इस मंथ के दौरान। चंद्रमा 1 नवंबर को हमें तुला राशि में देखने को मिलेंगे। Rahu और Ketu के गोचर में फिलहाल कोई बदलाव नहीं है। जहां Rahu मीन राशि में गोचर कर रहे हैं, वहीं Ketu कन्या राशि में ही गोचर करते हुए हमें देखने को मिलेंगे। तो अब हम देख लेते हैं इसका जो प्रभाव और जो परिणाम है आप लोगों के लिए वो किस प्रकार का रह सकता है। सबसे पहले यहाँ हम लग्नेश के बारे में चर्चा करेंगे। लग्नेश आपके शनि है और शनि क्योंकि अब वो मार्गी होने जा रहे हैं तो 15 नवंबर से ये मार्गी होने वाले हैं। देखिए अब, अब तक शनि वक्री थे, वक्री थे तो आपके लगभग हर काम बन रहा था, चाहे वो आपकी अर्निंग्स को लेके, आपकी हेल्थ को लेके, आपकी किसी भी प्रकार की कोई विशेष दिक्कत नहीं थी। लेकिन अब जैसे जैसे शनि का मार्गी होने का पीरियड सामने आ रहा है, लगभग 15 नवंबर का ये टाइम पीरियड जो कि अब बहुत जल्दी ही सामने आ जाएगा, तो उसके बाद आपको हो सकता है किसी भी काम को करने के लिए थोड़ी ज़्यादा मेहनत या थोड़ा ज़्यादा एफर्ट लगाना पड़ सकता है। इसके साथ साथ शनि वाणी स्थान में है, वाणी स्थान में होते हुए आपको थोड़ा सा अपनी वाणी पर भी कंट्रोल करना आवश्यक है। इसके साथ साथ आप अपने फैमिली की जो भी रिस्पॉन्सिबिलिटी आपके ऊपर होंगी उनको बहुत ज़्यादा सीरियसली लेंगे इस दौरान। अब शनि क्योंकि लगन के स्वामी हैं, लगन के स्वामी होकर जब भी शनि इस प्रकार की स्थिति में स्थित होते हैं तो ऐसे में वो आपको दूसरे भाव के लिए बहुत ज़्यादा सीरियस बना देते हैं। तो हालांकि अब ये कोई ना कोई नया इनकम सोर्स खोजने के लिए या एक बहुत ही अच्छी स्टेबिलिटी आपके आर्थिक मामलों में लाने के लिए तो बहुत ज़्यादा अच्छी स्थिति है, लेकिन कहीं ना कहीं आप थोड़े से ज़्यादा रिजिड नजर आएंगे, ज़्यादा डिसिप्लिन में नजर आएंगे या ज़्यादा अनुशासित रहेंगे। तो हालांकि ये आपके फेवर में जरूर रहेगा, लेकिन शनि का मार्गी होना और शनि का सामान्य स्थिति में आना आपको थोड़ा सा आलसी बना सकता है, आपको थोड़ा सा रिजिड बना सकता है या थोड़ा सा जिद्दी बना सकता है। ये सब आपको यहाँ ध्यान रखना है। फिर शनि का दृष्टि यहाँ से आपके फोर्थ हाउस पे, फोर्थ हाउस पे जो शनि का दृष्टि है, इस वजह से अपने पारिवारिक मामलों में थोड़ा आपको ज़्यादा सावधानी रखनी, या किसी भी प्रकार का आपको प्रॉपर्टी का लेन देन कर रहे हो या घर का कोई बहुत इंपॉर्टेंट डिसीजन आप लेने जा रहे हो तो 15 नवंबर से पहले पहले अगर हो सकता हो तो आप उस काम को जरूर निपटाएं। इसके साथ साथ अपनी फैमिली से आप बिल्कुल भी संतुष्ट नहीं रहेंगे, अपनी फैमिली और अपने माता पिता से भी आपको काफ़ी ज़्यादा संतुष्टि रह सकती है।
शनि यहाँ पर फिर जो दृष्टि डाल रहे हैं आपके आठवें भाव पे इनकी दृष्टि है। आठवें भाव पे दृष्टि के होते हुए यहाँ आपको रिसर्च वगैरह में या अकल्ट के किसी भी फील्ड में या आपको अदर किसी भी ऐसे काम में जो कि बहुत ज़्यादा गोपनीय कार्य है, जिसमें बहुत ही ज़्यादा पंक्चुअल हो आप होंगे और काफ़ी ज़्यादा अच्छे से अपने समय का उपयोग करेंगे। लेकिन यहाँ आपको किसी भी बहुत गहराई वाले विषय या बहुत ही कोई डीप अगर आप एनालिसिस करने जा रहे हैं तो काफ़ी अच्छी सक्सेस मिल सकती है। तो यहाँ का शनि कुछ हद तक आपको आपके हायर स्टडीज़ वगैरह में भी सपोर्ट कर सकता है और किसी भी विषय को अगर आप बहुत गहराई से एनालाइज करेंगे तो ऐसा शनि कहीं ना कहीं आपके लिए बहुत ज़्यादा फेवर करेगा। इसके बाद अगर हम देखें तो यहाँ शनि का दृष्टि है आपके ग्यारहवें भाव पे। ग्यारहवें भाव पे जो शनि का दृष्टि है उस वजह से आपके आर्थिक मामलों में ज़्यादा से ज़्यादा स्थिरता आ सकेगी, आपके जो इनकम सोर्सेज हैं उनमें स्टेबिलिटी आ सकेगी और एक बहुत ही अच्छी स्थिति देखेंगे, एक बहुत ही स्टेबल स्थिति देखेंगे। इस समय किसी के साथ भी अगर आप पार्टनरशिप करके काम कर रहे हैं या किसी के साथ मिलके काम कर रहे हैं तो थोड़ी सावधानी बरतें। इसके साथ साथ आप जितना ज़्यादा ईमानदार रहेंगे शनि के इस गोचर में, उतना ही ज़्यादा आपको शनि फेवर करेंगे। शनि लग्नेश हैं, लग्नेश होते हुए अब आपको ही बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटीज लेनी पड़ सकती हैं और आपको ही खुद को बहुत ज़्यादा एफर्ट करना पड़ सकता है किसी भी काम के लिए। फिर शनि यहाँ खुद दूसरे भाव के स्वामी हैं, तो इसके बारे में हमने यहाँ डिस्कस कर ही लिया। फिर यहाँ हम देखेंगे गुरु को। गुरु अगर देखा जाए तो आपके चार्ट में तीसरे भाव के तो स्वामी हैं ही, वो बारहवें भाव के भी स्वामी, और गुरु का गोचर हो रहा है पांचवें भाव में। पांचवें भाव में ये वृषभ राशि में गुरु का यहाँ गोचर है, तो ये संतान के लिए बेहद अच्छा रहेगा। इस समय आपको आने वाले समय के लिए संतान की प्लानिंग करनी चाहिए। इसके अलावा आपको किसी भी प्रकार के स्पेकुलेटिव कार्य की तरफ नहीं जाना चाहिए। यहाँ गुरु की स्थिति है तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा कुछ ना कुछ नया लर्न करने पे, कुछ ना कुछ नया अपनी एबिलिटी बढ़ाने पे फोकस करना चाहिए, या अपनी जो इनकम सोर्स हैं उन पे ज़्यादा से ज़्यादा आपको ध्यान देना रहेगा। तो ये जो क्योंकि गुरु अभी वक्री स्थिति में है तो आगे के लिए आप अभी प्लानिंग कर सकते हो। इसके साथ साथ आपकी निर्णय क्षमता, आपकी सोचने समझने की एबिलिटी, आपकी डिसीजन लेने की जो प्रवृत्ति है उस पर बहुत गहरा असर यहाँ गुरु का पड़ेगा। अब क्योंकि गुरु बारहवें भाव को रिप्रेजेंट कर रहे हैं और थर्ड हाउस को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, इसलिए अपने निर्णयों में आप बहुत ही ज़्यादा स्ट्रांग हो सकते हैं। अपने निर्णय लेने की क्षमता को और ज़्यादा आप इंप्रूव कर सकते हैं गुरु के यहाँ होते हुए। इसके साथ साथ आपको अपने स्टडीज़ पे मुख्य रूप से फोकस करना चाहिए। अगर आपको किसी भी क्षेत्र में महारत हासिल करनी है तो थोड़ा सा यहाँ पे ज़्यादा ध्यान देने की जरूरत है। गुरु यहाँ पर अब वो क्योंकि थर्ड लॉर्ड है, थर्ड लॉर्ड होते हुए आपको थोड़ा सा ज़्यादा फोर्स लगाना पड़ सकता है या किसी भी काम को करने के लिए थोड़ी ज़्यादा एफर्ट करनी पड़ सकती है मानसिक रूप से। गुरु की यहाँ सबसे पहले दृष्टि पड़ेगी आपके नौवें भाव पे। नौवें भाव पे दृष्टि पड़ रही है तो आप अपने उच्च अध्ययन के लिए अभी विचार कर सकते हैं। उच्च अध्ययन के लिए अगर आप विदेश जाना चाहते हैं या कोई लंबी यात्रा करना चाहते हैं तो इस समय उसकी प्लानिंग आपके लिए जरूरी है। गुरु की दृष्टि फिर आपके ग्यारहवें भाव पे रहेगी। ग्यारहवें भाव पे देखिए यहाँ दोनों की ही दृष्टि है, क्योंकि शनि की भी दृष्टि है और गुरु की भी दृष्टि है।
वक्री गुरु जब यहाँ दृष्टि डालेंगे तो यहाँ थोड़ा सा आपको सोच समझकर डिसीजन लेने की आवश्यकता पड़ेगी और आप अपनी एबिलिटी को कितना अच्छे से इस्तेमाल कर पा रहे हैं अपनी इनकम के लिए, ये यहाँ आपको देखना है। इसके साथ साथ फिर गुरु का दृष्टि लगन पे भी है, तो लगन पे जो गुरु का दृष्टि है ये कहीं ना कहीं आपको थोड़ा सा रोकेगा। अभी आपको कोई भी ऐसा काम नहीं करना जहाँ आपको जल्दबाजी करके फैसला लेना हो, यहाँ पर आपको ज़्यादा से ज़्यादा अपने निर्णयों में स्टेबिलिटी की भी आवश्यकता है। और कुल मिलाकर यहाँ आपका ज्ञान, आपकी बुद्धिमत्ता या आप में कितनी ज़्यादा मैच्योरिटी है, यही आपके सबसे ज़्यादा काम आएगा। उसके बाद यहाँ हम देख लेते हैं मंगल को। मंगल जो कि आपके फोर्थ लॉर्ड है और आपके ग्यारहवें भाव के भी स्वामी है। मंगल का गोचर हो रहा है आपके सातवें भाव में, जहां वो नीच की स्थिति में है। तो ये मैरिड लाइफ के लिए बहुत ही वर्स्ट कंडीशन है। मैरिड लाइफ में अब बहुत ज़्यादा विवाद होने के चांसेस, बहुत ज़्यादा लड़ाई झगड़े होने के चांसेस इस मंथ में है। अगर पहले से आपका किसी के साथ भी कोई विवाद चल रहा है, मान लीजिए पार्टनर के अलावा भी किसी अन्य व्यक्ति के साथ भी अगर विवाद चल रहा है, लड़ाई झगड़ा चल रहा है, तो आपको बहुत ज़्यादा मुश्किलें आ सकती हैं यहाँ पर मंगल के होते हुए। अब मंगल क्योंकि फोर्थ लॉर्ड है, फोर्थ लॉर्ड होने के साथ साथ वो ग्यारहवें भाव के स्वामी, तो आपका कोई भी प्रॉपर्टी संबंधी लेन देन जिसमें आपका कोई लड़ाई झगड़ा हो गया, कोई विवाद हो गया या अन्य किसी भी प्रकार की आपको कोई ऐसी डिस्प्यूट से रिलेटेड दिक्कतें आ गई, तो यहाँ बहुत ही ज़्यादा सावधानी के साथ और बहुत ही ज़्यादा संभल के आपको निर्णय लेने की आवश्यकता है। ऐसा मंगल आपके जो डोमेस्टिक लाइफ है उसको बिल्कुल भी अच्छा नहीं दिखाता। पार्टनर के साथ भी बहुत ज़्यादा आपके रिलेशंस को ख़राब करेगा और दूसरे कुछ और लोगों के साथ भी आपके रिलेशंस को ख़राब करेगा। बट मुख्य रूप से ऐसा मंगल कहीं ना कहीं आपको जीवन में कुछ एक्स्ट्रा करने के लिए या कुछ एक्स्ट्रा एबिलिटी लगाने के लिए फोर्स करेगा। मंगल का दृष्टि यहाँ से आपके टेंथ हाउस पे रहेगा तो अपने बॉस के साथ भी रिलेशंस बिगड़ने के चांसेस हैं। और यहाँ ऑलरेडी क्योंकि नीच के सूर्य अभी गोचर कर रहे हैं आपके टेंथ हाउस में, इसलिए आपको अपने बॉस से ज़्यादा सावधानी रखने की जरूरत है। इसके साथ साथ कहीं ना कहीं पार्टनर भी आपके कार्य क्षेत्र को या आपके प्रोफेशन को बहुत ज़्यादा इफेक्ट कर सकता है। तो मंगल का जो दृष्टि है उसके बाद आपके लगन पे और आपके दूसरे भाव पे रहेगा। यहाँ देखिए लगन पे जो मंगल का दृष्टि है ये आपको बहुत ज़्यादा उग्र बनाता है, लेकिन ये जो उग्रता होगी आपके लिए ज़्यादातर केस में ये नेगेटिव तरीके से ही काम करेगी, यानी मंगल की एनर्जी का आप यहाँ बहुत ज़्यादा पॉजिटिव इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे। तो आपको इसके लिए एक अच्छी सी प्लानिंग करनी जरूरी है। फिर यहाँ मंगल का दृष्टि वाणी स्थान पे, वाणी स्थान पे जो दृष्टि है इसकी वजह से मुख्य रूप से आपको जो दिक्कतें आएंगी खान पान से रिलेटेड या अपने पारिवारिक मामलों में बहुत ज़्यादा मतभेद भी देखने को मिलेंगे। और अपनी वाणी पर आप कितना ज़्यादा यहाँ कंट्रोल कर सकते हैं उतना ही ज़्यादा आप यहाँ मंगल के नेगेटिव इम्पैक्ट से बच पाएंगे। उसके बाद यहाँ हम देख लेते हैं शुक्र को। शुक्र जो कि पांचवें भाव के स्वामी और दसवें भाव के स्वामी होकर अभी आपके बारहवें भाव में गोचर कर रहे हैं और बारहवें भाव में ये धनु राशि में, धनु राशि में शुक्र उतना ज़्यादा भोग विलास नहीं देता है, इसलिए यहाँ आपके कुछ ऐसे खर्चे होने की संभावना रहेगी जहाँ पर आपने कोई लग्जरी आइटम खरीदा है या आप कोई प्रॉपर्टी वगैरह का सौदा कर रहे हैं, कोई गाड़ी वगैरह लेना चाहते हैं या और भी कोई लग्जरी आइटम अपने लिए खरीदना चाहते हैं, लेकिन रिलेशनशिप को लेकर कहीं ना कहीं ये उतनी खराब स्थिति नहीं है। तो अब आपको आपके प्रोफेशन वाइज या आपकी संतान से रिलेटेड किसी भी काम के लिए अगर विदेश जाना है, विदेश यात्रा करनी या घूमने फिरने के लिए विदेश यात्रा करनी, तो आप इसका प्लानिंग करके चल सकते हो। इसके साथ साथ क्यों यहाँ पर जो गुरु और शुक्र दोनों का ही यहाँ पे राशि परिवर्तन योग भी बनेगा इस मंथ में, तो ये कहीं ना कहीं आपके लिए आध्यात्म की तरफ अगर आप जाना चाहते हैं या विदेश यात्रा करना चाहते हैं या विदेश की तरफ किसी भी स्टडी पर्पज के लिए अगर जाना चाहते हैं तो आपको जरूर यहाँ फेवर करेगा। शुक्र यहाँ टेंथ लॉर्ड है, तो जो भी लोग अभी अपने प्रोफेशन को लेकर विदेश में रह रहे हैं, जिनका भी मकर लगन है, उनके लिए भी शुक्र काफी ज्यादा फेवर करेगा। तो आपको विदेश में लग्जरी जैसी सुविधाएं या आपको काफी ज्यादा धन संपत्ति मिलने के चांसेस हैं। शुक्र यहाँ पर पांचवें भाव के स्वामी, पांचवें भाव के स्वामी होकर शुक्र जब इस प्रकार की स्थिति में स्थित होते हैं तो आपको आध्यात्म से संबंधित ज्ञान प्राप्त करना आसान होगा। आपको मेडिटेशन वगैरह आप करेंगे, कोई भी पूजा पाठ करेंगे, कोई भी साधना वगैरह करेंगे, तो शुक्र का जो इम्पैक्ट है या शुक्र का जो रोल है कहीं ना कहीं वो काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव आपको नजर आएगा। और शुक्र भी आपको काफ़ी ज़्यादा स्पिरिचुअल कार्यों में आपको कहीं ना कहीं हेल्प करेंगे। तो ऐसे में आप अगर विदेश में रह रहे हैं तो आपके लिए शुक्र ज़्यादा फेवरेबल है, लेकिन अगर आप अपनी कंट्री में रह रहे हैं तो यहाँ शुक्र आपके थोड़े खर्चों को ज़्यादा दिखा रहे हैं। फिर यहाँ हम बुध को देख लेते हैं। बुध आपके सिक्स्थ लॉर्ड, आपके बुध नाइन्थ लॉर्ड हैं और यहाँ पर वो गोचर कर रहे हैं आपके ग्यारहवें भाव में। ग्यारहवें भाव में बुध का आना हम काफ़ी ज़्यादा अच्छा मानेंगे आर्थिक रूप से अगर देखा जाए या किसी भी निर्णय को लेकर अगर देखा जाए तो। तो यहाँ बुध का आना मुख्य रूप से आपके कार्य क्षेत्र में किसी भी प्रकार की अगर दिक्कत आ रही है उसको आप आसानी से सुलझा लेंगे। यहाँ गुरु और बुध आमने सामने हैं तो निश्चित ही आपको एक अच्छा डिसीजन लेने में मदद मिल सकेगी। लेकिन जो बुध हैं ये भी इस मंथ में वक्री हो रहे हैं, तो 26 नवंबर तक आपको बुध यहाँ काफ़ी ज़्यादा फेवर करेंगे। मुख्य रूप से आर्थिक मामलों में भी बुध आपको काफ़ी ज़्यादा फेवर करेंगे। इसके साथ साथ बुध नाइन्थ लॉर्ड है, अगर आपका फॉरेन से भी कोई इनकम हो रहा है या किसी दूसरे स्टेट से आपको इनकम आ रही है तो ऐसे में भी बुध आपको काफ़ी ज़्यादा मदद कर सकते हैं। गुरु और बुध आमने सामने होने की वजह से आपके पास बहुत सारे आइडियाज होंगे किसी भी विषय को एक्सप्लोर करने के लिए या किसी भी विषय पर कुछ ना कुछ बोलने के लिए या लिखने के लिए, तो यहाँ आप दोनों की ही एबिलिटी का अच्छे से इस्तेमाल कर सकेंगे। उसके बाद यहाँ बुध जैसे ही वक्री हो जाएंगे, वक्री होने पर आपको काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्टी आएगी। आप अपनी अर्निंग्स को या अपने धन को भी उतने अच्छे से मैनेज नहीं कर सकेंगे कभी-कभी। इसके बाद यहाँ से हम बात करते हैं चंद्रमा के लिए। चंद्रमा देखिए इस मंथ में अगर हम देखेंगे तो चंद्रमा का गोचर तुला राशि में रहेगा। तुला राशि में जो चंद्रमा का गोचर है यहाँ पर हालांकि अपने मित्र राशि में रहेंगे शुरू में, लेकिन आपको कार्य क्षेत्र की बहुत ज़्यादा चिंता दे सकते हैं या अपने शुरुआत में इस मंथ में वो कोई ना कोई बड़ी रेस्पॉन्सिबिलिटी आपको दे सकते हैं। चंद्रमा क्योंकि अब वो सेवंथ लॉर्ड है, सेवंथ लॉर्ड होने से कहीं ना कहीं आपका पार्टनर का जो इम्पेक्ट है वो इस मंथ की शुरुआत में आपके कैरियर पर रह सकता है। चंद्रमा की यहाँ से फिर दृष्टि पड़ेगी फोर्थ हाउस पे, तो वो आपको थोड़ा कंफर्ट देंगे, लेकिन यहाँ चंद्रमा उसके बाद आगे बढ़ जाएंगे और नीच की स्थिति में आ जाएंगे। यहाँ पर आपको किसी भी प्रकार का स्पेकुलेटिव काम नहीं करना। लगभग ये स्थिति 3-4 तारीख के आसपास की बनेगी। ऐसे में अगर आप कोई भी स्पेकुलेटिव काम में पड़ते हैं तो आपको काफ़ी ज़्यादा नुकसान होने के चांसेस हैं।
यहाँ से चंद्रमा का दृष्टि रहेगा आपके पांचवें भाव पे। पांचवें भाव पे जो चंद्रमा का दृष्टि है उसकी वजह से हालांकि आपको सोचने समझने या किसी भी निर्णय लेने को लेकर जरूर यहाँ चंद्रमा मदद करेंगे, बट फिर भी आपको बहुत ज़्यादा भावनाओं में नहीं बहना है, क्योंकि यहाँ पर जो वृश्चिक राशि है, वृश्चिक राशि में चंद्रमा जा रहे हैं, इसलिए यहाँ आपको काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम आ सकती है, क्योंकि यहाँ चंद्रमा नीच की स्थिति में होंगे। फिर चंद्रमा का प्रवेश होगा आपके बारहवें भाव में, जहां वो धनु राशि में होंगे। यहाँ चंद्रमा का प्रवेश आपको काफी ज्यादा फेवर करेगा। आपका पार्टनर का जो रुझान है बहुत ज्यादा अध्यात्म की तरफ या मेडिटेशन की तरफ हो सकता है। यहाँ चंद्रमा का जाना आपके बिजनेस का कनेक्शन अगर फॉरेन से है तो आपको काफी लाभ देगा। अदरवाइज अगर आपका फॉरेन से कोई कनेक्शन बिजनेस का नहीं है तो आपको एक बड़ा खर्चा देखने को मिल सकता है पार्टनर के लिए या अपने बिजनेस के लिए। इसके बाद हम देख लेते हैं सूर्य को। सूर्य का गोचर अगर हम लोग देखेंगे तो सूर्य यहाँ वास्तव में आठवें भाव के स्वामी है और सूर्य आपके जो गोचर कर रहे हैं तुला राशि में ये रहेंगे 16 नवंबर तक। 16 नवंबर तक इस बात की बहुत हद तक पॉसिबिलिटी बनेगी कि आपके अपने बॉस के साथ आपके रिलेशंस खराब होने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। आप बहुत ही ज़्यादा डोमिनेटिंग होंगे अपने घर परिवार को लेकर भी और अपने प्रोफेशन को लेकर भी। तो यहाँ मेनली आपको जो ईगो इश्यूज हैं वो आएंगे। इसके साथ साथ यहाँ सूर्य जो कि दृष्टि डाल रहे हैं फोर्थ हाउस पे, फोर्थ हाउस पे सूर्य आपको हेल्प जरूर करेंगे, यहाँ दृष्टि डाल रहे हैं तो, तो माता पिता के साथ भी थोड़ी बहुत अनबन या थोड़े बहुत मतभेद होने के चांसेस हैं। सूर्य का प्रवेश फिर आपके लाभ स्थान में होगा, जहां वो वृश्चिक राशि में रहेंगे। यहाँ सूर्य का प्रवेश होगा तो सूर्य आपको बेहतर तरीके से निर्णय लेने में मदद करेंगे और आर्थिक मामलों में भी उतने ही ज़्यादा मदद कर सकेंगे। और इनका जो यहाँ पर अगर हम प्रवेश देखें तो वो बुध के साथ युति बनाएगा। सूर्य जैसे ही प्रवेश करेंगे 16 नवंबर के बाद, तो लगभग 26 नवंबर के बाद तो यहाँ बुध वक्री होने जा ही रहे हैं, लेकिन तब तक बुध का इनके साथ युति रहेगा। तो ये एक बहुत अच्छी स्थिति है आर्थिक मामलों को लेकर अगर देखा जाए। अब क्योंकि सूर्य आठवें भाव के स्वामी, आठवें भाव के स्वामी होने की वजह से यहाँ सूर्य आपको पर्याप्त रूप से मदद कर सकते हैं किसी भी प्रकार की सडन इनकम के मामले में, या कोई भी गुप्त तरीके से अगर आप धन कमाना चाहते हैं तो उस मामले में बहुत ज़्यादा यहाँ आपको मदद मिल सकेगी। सूर्य की दृष्टि जो कि आपके फिफ्थ हाउस पे रहेगी, यहाँ सूर्य आपको आपके डिसीजन में काफ़ी ज़्यादा रिजिड बना सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा स्ट्रांगली आपको फैसला लेने के लिए प्रेरित कर सकते हैं। तो सूर्य कुछ हद तक आपको आक्रामक भी बनाएंगे जब वो पांचवें भाव पे दृष्टि डाल। तो यहाँ देखिए हम लगभग अभी सभी ग्रहों के बारे में डिस्कशन कर ही चुके हैं। अब यहाँ हम Rahu और Ketu के बारे में कोई विशेष डिस्कशन नहीं करने वाले। यहाँ पे हम सीधा चलते हैं कौन-कौन से जो अच्छे दिन हैं और कौन-कौन से जो खराब दिन हैं जो आपके लिए इस मंथ में रहने वाले हैं। सबसे पहले यहाँ हम अच्छे दिनों को देखेंगे। अच्छे दिनों में अगर बात की जाए तो 16, 17, फिर 20, 21 और 27 से 29, ये दिन आपके लिए बेहद अच्छे रहने वाले हैं। इसके साथ साथ आपका अगर कोई भी काम नहीं बन रहा, कोई इसके अलावा आपका कोई भी ऐसा काम जो नहीं बन रहा जिसमें आपको बार बार रुकावटें आ रही है, बहुत ज़्यादा आपको परेशानी आ रही है या डिसीजन लेने में दिक्कत आ रही है, तो आप इन दिनों में उस काम को प्लान अवश्य ही कर सकते हैं। उसके बाद हम देखेंगे कौन कौन से खराब दिन आपके लिए इस मंथ में आने वाले हैं। सबसे पहले जब चंद्रमा का गोचर मिथुन राशि में होगा तो 18 और 19 को किसी के साथ भी आपका विवाद होने की संभावना रहेगी। 18 18 और 19 को मुख्य रूप से आपके जो वर्क प्लेस है, वर्क प्लेस पे आप कंफर्टेबल नहीं रहेंगे। इस समय आपका कोई बहुत बड़ा आर्थिक रूप से नुकसान होना या आपका जो डेली रूटीन है उसका बहुत ज़्यादा खराब होना, इससे आपके करियर पर भी काफ़ी बड़ा असर पड़ सकता है। चंद्रमा का गोचर जब लियो में होगा यानी सिंह राशि में, तो तेईस, चौबीस और 22 तारीख को भी ये तीन दिन में आपको मुख्य रूप से मानसिक रूप से थोड़ी ज़्यादा दिक्कत रहेगी। आपका कोई भी डिसीजन जो कि बहुत ज़्यादा गलत हो सकता है, आपके लिए घातक हो सकता है। इसके साथ साथ आपको आर्थिक मामलों में बहुत ज़्यादा उतार चढ़ाव आने के चांसेज हैं। चंद्रमा का गोचर जब धनु राशि में होगा पाँच और छः को, तो ये समय आपके लिए बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट होगा। मुख्य रूप से किसी भी डिसीजन को लेने के लिए पाँच और छः को आपका कोई बहुत बड़ा खर्चा होना या बहुत बड़ा कोई ऐसा मामला आपके सामने आना जहां पर आप सही तरीके से सोच नहीं पा रहे या आपको कहीं ना कहीं थोड़ा इल्यूजन का सामना करना पड़ रहा है या आप उतने ज़्यादा कंफर्टेबल नहीं है काम करने के लिए, तो ये कुछ खराब दिन है जो कि आपके सामने आ सकते हैं इस मंथ में। फिलहाल हम पूरा डिस्कशन कर चुके हैं। फिलहाल आपको वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।